प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, यूपीएससी एसएसबी की latest news के साथ हम उपस्थित हैं। यह आपके लिए बड़ी खुशखबरी हो सकती है जिसका आप बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे और बीच-बीच में हमने कई वीडियोज में आपसे ये बात की भी थी। विधानसभा चुनाव से पहले होगी एक बड़ी भर्ती, जिस भर्ती के बारे में हम यहाँ पे बताने चल रहे हैं, अब तक की हो सकती है सबसे बड़ी भर्ती। तो ये आप याद रखिए, टीजीटी पीजीटी की vacancy आने वाली है और इसके बारे में ब्यौरा जुटाया जा रहा है। मैं एक एक करके सारी बात आपको बताने वाला हूँ, आप पूरा ध्यान से सुनिएगा। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा एक नोटिस निकाली गई। उस नोटिस में क्या कुछ है मैं आपको एक एक करके बताऊंगा। उसके पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को भी शेयर कर दीजिए। इस तरह की बड़ी जानकारी और क्लासेस के बारे में आप चैनल से जुड़ सकते हैं जो आपके लिए लाभदायक है। जैसे यहाँ पे एक हमारा बैच चलता है, बायोलॉजी सब्जेक्ट के लिए चलता है, और मित्रों से हम थोड़ा सा क्षमा चाहेंगे, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बायोलॉजी की क्लास चलती है हमारे चैनल पे। बायोलॉजी की क्लास की अगर हम बात करें तो बायोलॉजी की क्लास में हमारा निर्णय बैच चल रहा है जो कि पूर्णतः फ्री है TGT PGT LT GIC के लिए, और बायोलॉजी की क्लास में ये पूर्णतः फ्री है निर्णय बैच। तो आप जल्दी से इसे ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन करने के लिए आपको इस नंबर पे व्हाट्सअप करना होगा, 8004109989। क्यों आप ज्वाइन करना मैं आपको बता दूंगा। अभी तक सिर्फ 15 वीडियो हुए हैं, तो आप ये सभी वीडियोज़ आपको पुराने भी मिल जाएंगे। एनसीईआरटी की क्लास हम लोग कर रहे हैं हिंदी मीडियम में, और इसके बाद इसकी इंग्लिश मीडियम में भी करेंगे, तो बहरहाल वो है। और एक छोटा सा प्रयास हमारे द्वारा किया गया आपके लिए, यह है बाल विकास और शिक्षण के लिए हम आपके लिए लेके आए हैं वन लाइनर नोट्स। यह वन लाइनर नोट्स आपके जितने भी एग्जाम हुए हैं उन परीक्षाओं को ध्यान में रख करके बनाया गया है, और आने वाले एग्जाम आपके यूपी टेट को ध्यान में रख करके ये बनाया गया है बाल विकास अर्थ। और इसका एक वीडियो हो चुका है, आगे के वीडियो के लिए आप चैनल को जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। अब मैं जिस मुद्दे की बात कर रहा हूँ वो मुद्दा कुछ यहाँ पे है, आप ध्यान से मेरी बात सुनिए। आज यूपीएससी एसएसबी के द्वारा एक नोटिस निकाली गई यूपीएससी एसएसबी के द्वारा, और जिसमें कहा गया कि सभी जितने भी 4500 से ज़्यादा एडिट कॉलेज हैं उनसे रिक्तियों का ब्यौरा जुटाया जाएगा, और रिक्तियों का ब्यौरा जुटाए जाने के बाद आपके लिए एक vacancy निकाली जाएगी, और वह vacancy ऐसा कहा जा रहा है कि विधानसभा चुनाव से पहले पूरा किया जाएगा। तो पूरा होना तो मुझे नहीं लग रहा है, लेकिन एग्जाम जरूर हो सकता है। ये मुझे लग रहा है कि एग्जाम कराया जा सकता है, चूँकि अगला एग्जाम, अगर हम पिछले एग्जाम की बात करें तो पिछली जो भर्ती आई थी उसमें इतना ज़्यादा समय नहीं दिया गया था। बच्चों ने लगातार विरोध भी किया और मांग भी की, और जाकर के आयोग पे भी कई लोगों ने मांग किया, लेकिन एक दिन भी परीक्षा तिथि आगे नहीं टली थी। तो एग्जाम कराया जा सकता है। 4500 एडेड कॉलेज जो हमारे हैं उनसे ब्यौरा जुटाया गया। आज के आप सभी दैनिक अखबारों में देख सकते हैं, इलाहाबाद में जितने प्रिंट होते हैं लगभग सब में दिया गया है। तो आप उसे जब देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ, ये vacancy निकालने की बात की जा रही है। और लगभग ये vacancy की संख्या मैं बता दूं अब 18,000 के नियर अबाउट जाने वाली है। 18,000 vacancy, 1800 नहीं 18,000 vacancy होने वाली। तो आपका कोई भी सब्जेक्ट होगा तो आपको एक बम्पर भर्ती मिलने का चांस पूरी तरह से।
अगर अभी से आप अपनी तैयारी में लग जाते हैं तो सफलता भी आपकी हंड्रेड परसेंट सुनिश्चित ही है। अभी से आप शुरू कर देंगे तो आपकी सफलता निश्चित हो जाएगी। पिछला आपने पेपर दिया, पिछली बार पढ़ाई किया, फिर जीआईसी का पेपर दिया, उसमें पढ़ाई किया, अब फिर से आप नए सिरे से पढ़ाई में जुट जाइए और आपकी सफलता सुनिश्चित हो जाएगी। जितने हमारे बायोलॉजी के मित्र हैं उनको मैं बता दूं कि आपका ये बैच चल रहा है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। प्रैक्टिस पेपर भी फ्री है, क्लासेस फ्री हैं, इंग्लिश मीडियम की भी क्लासेस फ्री हैं, सब कुछ आपके लिए फ्री है। एनसीईआरटी हो चाहे साइड बुक हो, सब कुछ आपके लिए फ्री है, तो आप जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। हाँ, और साथ में बता रहा था ये यूपी टेट वाला भी बैच आप ज्वाइन करिए, आपको लाभ होगा। और एक बात मैं आपको बता दूँ, एलटी की vacancy आने वाली थी। एलटी की vacancy आयोग लगातार आगे टालता जा रहा है। पहले कह रहा था कि हम अगस्त महीने में देंगे, फिर जब अगस्त में लोग पूछने गए तो पता चला कि अब पंद्रह अगस्त के बाद vacancy आएगी, फिर सितंबर में, फिर अक्टूबर में। आज अक्टूबर का भी एक सप्ताह बीत गया और जैसे नोटिस मतलब बताया गया था आयोग के द्वारा कि हम अक्टूबर के फर्स्ट सप्ताह में नोटिस दे देंगे, अभी तक तो नोटिस नहीं आई। देखिए कब vacancy आती है, उम्मीद की जा रही है जल्द ही आ जाएगी, लेकिन ये जिस तरह से टल रहा है ना, आयोग टालता जा रहा है, इसकी वजह से सारे यूट्यूबर आपके झूठे होते चले जा रहे हैं। आपकी बात भी सही है कि लोग झूठ बोल रहे हैं, झूठ नहीं बोल रहे हैं, सब लोग सही कह रहे हैं, लेकिन जब आयोग अपनी बात से मुकर जा रहा था, हम लोग झूठे हो जा रहे हैं, तो उस बात को आप ध्यान में रखिए। vacancy कभी भी आ सकती है एलटी का, लेकिन पेपर ये मान चलिए चुनाव से पहले होगा, इसलिए तैयारी करते रहिए। vacancy आने के बाद जैसे यूपी टीईटी का कुछ लोग बैठ के इंतजार कर रहे थे नहीं होगा नहीं होगा, देखिए कितने दिन का समय दिया गया, सात तारीख से कल से आपका फॉर्म भरा जाएगा, पेपर अट्ठाईस को, मतलब आप सब जोड़ दें तो आपके पास पचास दिन का भी समय नहीं दिया गया। तो इस चीज़ को ध्यान में रख करके आप अपनी तैयारी को जारी रखें, जिससे आपकी सफलता की नींव जो होगी वो मजबूत होती जाएगी और आप जल्दी से सफलता हासिल कर सकते हैं। ठीक है, तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और क्लास के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।